मेरे प्यारे देश वाशियों नमस्कार साथियों आज की मन की बात में देश की उस महान सक्षियत मैं उनकी भी बात करूँगा हम सभी हिंदुस्तान वाशियों के दिल में उनके प्रती बहुत सम्मान है बहुत लगाव है शायद ही हिंदुस्तान का कोई नागरी होगा जो उनके प्रती आदर न रखता हो सम्मान न करता हो वो उम्र में हम सभी से बहुत बड़ी है और देश के अलगलग पड़ावों अलग-अलग दौर की वो साक्षी है हम उन्हें दीदी कहते हैं लता दीदी वो इस 28 सितंबर को 90 वर्सकी हो रही है विदेश यातरा पर निकलने से पहले मुझे दीदी से फोन पर बात करने का सोभागे मिला था ये बात्चित वैसी ही थी जैसे बहुत दुलार में छोटा भाई अपनी बड़ी बहन से बात करता है मैं इस तरह के व्यक्तिकत समवात के बारे में कभी बताता नहीं लेकिन आज चाहता हूँ कि आप भी लता दीदी की बाते सुने उस बात्चित को सुने सुनिए कि कैसे आईू के इस पड़ाव में भी लता दीदी देश से जुड़ी तमाम बातों के लिए उत्सुख है तत्पर है और जीवन का संतोष भी भारत की प्रगति में है बदलते हुए भारत में है नई उचाईयों को छूर रहे भारत में है लता दीदी प्रणाम मैं नरेंदर मोधी बोल रहा हूँ मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि इस बार आपके जन्मदीन पर मैं हवाई जहाज में ट्रावेलिंग कर रहा हूँ चुम मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदीन की बहुत बहुत शुपकामना है अग्रिम बधाई दे दूँ आपका स्वास अच्छा रहे आपका आशिरवाद हम सभी पर बना रहे बस यहीं प्रार्थना और आपको प्रणाम करने के लिए मैंने अमेरिका जाने से 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग और तब आपका जन्मदीन हो गया होगा जन्मदीन तो क्या मनाएंगे और मस घर में सब लोग आपके आशिरवाद हम मागते हैं आप तो हमसे बड़े हैं उम्र से बड़ा तो बहुत कुछ लोग होते हैं पर अपने काम से जो बड़ा होता है उसका अशिरवाद मिलना बहुत बड़ी चीज़ों कि है और काम में भी बड़ी है और आपने तो यह जो सिद्धी पाई है यह साधना और तपस्या करके पाई है मैं तो सोचती हूँ कि मेरी माता पीता का अशिरवाद है और सुनने वालों का अशिरवाद है मैं कुछ नहीं हूँ कि यही आपकी नमरता जो है यह हम नई पीडी के सब के लिए एक बहुत बड़ी सिक्षा है बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है कि आपने जीवन में इतना सब कुछ करने के बाद भी आपके मात पिता के समस्कार और नमरता को हमेशा ही प्रात्विक्ता दी है मुझे तो खुशी है कि जब आप गर्व से कहती हो कि आपकी मा गुजराती थी और मैं जब भी आपके पास आया आपने मुझे हमेशा कुछ गुजराती खिलाया आप क्या है आपको खुद पता नहीं है मैं जानती हूं कि आपके आने से भारत का चित्र बदल रहा है और वो ही मुझे बहुत खुशी होती है बहुत अच्छा लगता है बदिदी आपके आशिरवात बने रहे पुरे देश पर आपके आशिरवात बने रहे और हम जैसे लोग कुछ नुकुछ अच्छा करते रहे मुझे आपने हमेशा प्रेणा दी है आपकी चिठी भी मुझे मिलती रहती है और आपकी कुछ नुकुछ भेट सोगात भी मुझ होता है ने मैं आपको बहुत तकलीफ नहीं देना चाहती हूं चुके मैं देख रही हूं जानती हूं कि आप कितने बीजी होते हैं और आपको कितना काम होता है क्या क्या सोचना पड़ता है जब आप जाके अपनी माता जी को माँ चुके आए देखा तो मैंने भी किसी को और उनका अशिरवाद लिया हाँ मेरी मा को याद था और वो मुझे बता रही थी और टेरी फोन पर उन्होंने मुझे अशिरवाद दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा हमारी मा बहुत प्रसंद थी आपके प्यार के कारण और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं फिर एक बार मैं आपको जन्मदीन की बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाओं लेकिन समय के इतनी विस्ततातिक मैं आनी पाया लेकिन मैं बहुत ही जल्द आउंगा और घर आ करके कुछ गुजराती चीज़ें आपके हाथ सो खाऊंगा जी जरूष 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 ये तो मेरा सवागी होगा प्रणाम दीदी बहुत सुबकामनाई आपको बहुत बहुत प्रणाम जी मेरे प्यारे देश्वासियों नवरात्री के साथ ही आज से त्योहारों का माहुल फिर एक बार नए उमंग नए उर्जा नया उत्सा नए संकल्प से भर जाएगा फेस्टिबल सीजन है ना आगे कई हपतों तक देश भर में त्योहारों की रोनक रहेगी हम सभी नवरात्री महोचव गरबा दुरगापुजा दशहर दिवाली भईयादूज छटपुजा अंगिनत त्योहार मनाएंगे आप सभी को आने वाले त्योहारों की धेर सारी सुबकावनाएं त्योहारों में परिवार के सब लोग साथ आएंगे घर खुशियों से भरे होंगे लेकिन आपने देखा होगा कि हमारे आसपास भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन त्योहारों की खुशियों से बंचित रह जाते हैं और इसी को तो कहते हैं चिराग तले अंधेरा शायद ये कहावत सिर्फ शब्द नहीं है हम लोगों के लिए एक आदेश है एक दर्शन है एक प्रेरणा है सोचिए एक तरफ कुछ गर रोशनी से जगमगाते हैं वहीं दूसरी तरफ उसी के सामने आसपास कुछ लोगों के घरों में अंधेरा चाया होता है कुछ घरों में मिठाईयां खराब हो रही होती हैं तो कुछ घरों में बच्चे मिठाई को तरस्ते हैं कहीं अलमारी में कपड़े रखने की जगन नहीं होती तो कहीं तन ढखने की मसकत चलती है क्या इसे चिराग तले अंधेरा नहीं कहेंगे यही तो चिराग तले अंधेरा है इन त्योहरों का असली आनन तभी है जब यह अंधेरा चटे यह अंधेरा कम हो उजियाला फैले हम वहाँ भी खुशिया बाटे जहां अभाव है और यह हमारा स्वभाव भी हो हमारे घरों में मिठाईयों की कपड़ों की किफ्स की जब डिलिवरी इन हो तो एक पल डिलिवरी आउट के भारे में भी तो सोचें कम से कम हमारे घरों में जो अधिकता में है जिसको अब हम काम में नहीं लेते ऐसी चीजों की तो डिलिवरी आउट जरूर करें कई शहरों में कई NGO युवा साथियों के स्टार्ट अफ्स ये काम करते हैं वो लोगों के घरों से कपड़े मिठाईयां खाना सब कुछे खटा कर जरूरत मंदों को ढूंड ढूंड करके उन तक पहुंचाते हैं और गुमनाम गतिविती करते हैं क्या इस बार त्योहारों के सीजन में पूरी जागरुकता और संकल्प के साथ इस चिराग तले अंधेरे को मिठा सकते हैं कई गरीब परिवारों के चहरे पर आई मुस्कान त्योहारों पर आपकी खुशियां दो गुना कर देगी आपका चहरा और चमकेगा आपका दिया और प्रकाश्मान हो जाएगा आपकी दिवाली और रोशन हो जाएगी मेरे प्यारे भायों भेनों दिपावली में सवभाग्य और समर्द्य के रूप में लक्ष्मी का घर घर आगमन होता है परंपरागत रूप से लक्ष्मी का स्वागत है कि इस बार हम नए तरह से लक्षमी का स्वागत कर सकते हैं? हमारी संस्कृति में बेटियों को लक्षमी माना गया है क्योंकि बेटी सौभाग्य और समृत्ति लाती हैं. कि इस बार हम अपने समाज में, गावों में, शहरों में बेटियों के सम्मान के कारिकम रख सकते हैं? सारवजनिक कारिकम रख सकते हैं? हमारे बीच कई इसी बेटियां होगी जो अपनी महनत और लगन से, टैलेंट से, परिवार का, समाज का, देश का नाम रोशन कर रही होग क्या इस दिवाली पर हारत की इस लक्ष्मी के सम्मान के कारकम हम कर सकते हैं। की सेवा कर रही होगी, वकील बन करके किसी को नय दिलाने के लिए कोशिश करती होगी। हमारा समाज ऐसी बेटियों की पहचान करें, सम्मान करें और उन पर अभिमान करें। इनके सम्मान के कारकम देश भर में हो। एक काम और कर सकते हैं। कि इन बेटियों की उपलब्धियों के बारे में सोशल मीडिया में अधिक से अधिक शैर करें और हैश्टेक यूज करें। हैश्टेक भारत की लक्ष्मी। जैसे हम सबने मिलकर एक महा अभियान चलाये था। सेलफी विथ डॉटर। और वो दुनिया भर में फैल गया था। उसी तरह। इस बार हम अभियान चलाये भारत की लक्ष्मी। भारत की लक्ष्मी के प्रोथां का मतलब है। देश और देश वास्यों के समर्द्धि के रास्ते मजबूत करना। मेरे प्यारे देश वास्यों मन की बात का मैंने पहले भी कहा था बहुत बड़ा लाव है कि मुझे कई जाने अंजाने लोगों से प्रत्यक्ष परोख्ष समवाद करने का सवबागी मिल जाता है। पिछले दिनों दूर सुदूर अरुनाचल से एक विद्यार थी ने अलीना तायंग मुझे बड़ा इंट्रेस्टिन पत्र भीजा है। उसने लिखा है मैं पत्र पढ़ देता हूं आपके सामने। आदर्णिय प्रधान मंत्री जी मेरा नाम अलीना तायंग है। मैं रौइंग अरुनाचल पदेश से हूं। इस बार जब मेरे एक्जाम का रिजल्ट आया तो मुझे कुछ लोगों ने पूछा कि तुमने एक्जाम वोरियस किताब पढ़ी क्या। मैंने बताया कि यह पुस्तक तो मैंने नहीं पढ़ी है। लेकिन वापस जाकर मैंने यह किताब खरीदी और फिर से उसे दो-तीन बार पढ़ गई। इसके बाद मेरा अनुभव काफी अच्छा रहा। मुझे लगा कि अधी मैंने यह किताब एक्जाम से पहले पढ़ी होती तो मुझे काफी लाब होता। मुझे इस किताब से कई पहलू बहुत अच्छे लगे। लेकिन मैंने यह भी चीज देखी कि स्टूडन्स के लिए तो बहुत सारे मंत्र है। लेकिन पैरेंट्स और टीचर्स के लिए इस बुक में ज्यादा कुछ नहीं है। मैं चाहूंगी कि अगर आप किताब के नए एडिशन के बारे में कुछ सोच रहे हैं, तो उसमें पैरेंट्स और टीचर्स को लेकर कुछ और मंत्र, कुछ और कंटेक्ट जरूर शामिल करें। देखिए, मेरे युवा साथियों को भी भरोसा है कि देश के प्रधान सेवक को काम बताएंगे तो हो ही जाएगा। मेरे नन्ने से विद्यार्थी मित्र, पहले तो पत्रा लिखने के लिए आपका धन्यवाद। एक्जाम वारियर दो-तीन बार पढ़ने के लिए धन्यवाद। और पढ़ते समय उसमें से क्या कमी है ये भी मुझे बताने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। और साथ-साथ मेरे इस नन्ने से मित्र ने मुझे काम भी सौप दिया है। कुछ करने का आदेश दिया है। मैं जुरूर आपके आदेश का पालन करूंगा। आपने जो कहा है कि अगर मैं नई एडिशन के समय निकाल पाऊंगा। तो जरूर उसमें मैं पैरेंट्स के लिए टीचर्स के लिए कुछ बाते लिखने का प्रयास करूंगा। लेकिन मैं आप सबसे आगरह करूंगा। कि क्या मुझे आप लोग मदद कर सकते रोजमरा की जिन्दिगी में आप क्या अनुभव करते हैं। देश के सारे विद्यार्जियों से, टीचर्स से, पैरेंट्स से मिरा आगरह हैं कि आप स्ट्रेस फ्री एक्जाम से जुड़े पहलूं को लेकर के अपने अनुभव मुझे बताईए, अपने सुझाव बताईए, मैं जुरूर उसका अध्यान करूंगा, उस पर मैं सोचू अगर आपके सुझाव जादा आएंगे, तो मेरी नई एडिशन की बाद भी पक्ती हो जाएगे, तो मैं इंतजार करूंगा आपके विचारों का, अरुना चलके हमारे नन्ने से दोस्त विद्यार्थी, अलिना तायंको, फिर से एक बार आभार व्यक्त करता हूँ, मेरे प लेकिन आपको मालूम है न, मैं भी आपी के जैसा एक सामान्य इंसान हूँ, एक सामान्य नागरिक हूँ, अर इसलिए एक सामान्य जिन्दिगी में जो जो चीजों का प्रभाव होता है, वैसा प्रभाव मेरे जीवन में मेरे मन को भी होता है, क्योंकि मैं भी तो आपी के बीच से निकला हूँ ना देखिए इस बार येस ओपन में जीत के जितने चर्चे थे उतने ही रणर अप डेनिल मेद्वेदेव के स्पीच के भी थे सोशल मीडिया पे काफी चल रहा था तो फिर मैंने भी वो स्पीच सुनी और मैज भी देखा तेईस साल के वे उन्नीस बार के ग्रेंड स्लैम विजेता और टैनिस के लिजेंड राफेल नडाल से फाइनल में हार गए थे इस अफसर पर कोई और होता तूबह गुदास और निराश हो गया होता लेकिन उनका चहरा मुर जाया नहीं बलकि उन्होंने अपनी बातों से सबके चहरे पर मुस्कान ला दी उनकी विनमरता, सरलता और टूज सेंस में, लेटरेंड स्पिरिट में, स्पॉर्समेंड स्पि उनकी बातों का वहां मौजुद दर्सकों ने कर्म जोशे से स्वागत किया, डेनिल ने चेंपियन डडाल की भी जमकर के तारीप की, उन्होंने कहा कि किस प्रकार डडाल ने लाखो युवाओं को टेनिस के लिए प्रेरित किया है, साथ ही ये भी कहा, तूसरी तरफ, चें इकी मैच में विशेस रुप्से युवाओं से कहूंगा कि उनके इस वीडियो को जुरूर देखे, इसमें हर वर्ग और हर उम्र के लोगों के सीखने के लिए बहुत कुछ है, ये वेक्षन होते हैं, जो हार जीत से बहुत परे होते हैं, हार जीत कोई माइना नहीं रखता है, जिन्दगी जीत जाती है, और हमारी यहां तो सास्त्रों में बहुत बढ़िया ढंग से इस बात को कहा गया है, हमारे पुर्वजों की सोच सचपिच्प काबेले दाध है, हमारी यहां सास्त्रों में कहा गया है, विद्या विने उपेता हर्ती नचेतासी कास्य मनुजश्य मनी कांचन संयोगह जन्यती लोकस्य लोशन आनंदम यानि जब किसी व्यक्ति में योग्यता और विनम्रता एक साथ समाईत हो जाए तो वो फिर किसका दिल नहीं जीत सकता है वास्तों में इस युवा खिलाडी ने दुन्या भर के लोगों का दिल जीता है मेरे प्यारे देश्वासियों और खास करके मेरे युवा में उत्रों मैं अब जो बात करने जा रहा हूँ वो सीधा सीधा आपकी भलाई के लिए कर रहा हूँ बाद विवाद चलते रहेंगे पक्ष भी पक्ष चलता रहेगा लेकिन कुछ चीज़ें बढ़ने से पहले ही अगर रोक लेते हैं तो बहुत बड़ा लाब होता है जो चीज़ें बहुत बढ़ जाती हैं बहुत फैल जाती हैं उसको बाद में रोकना बहुत मुश्किल होता है लेकिन अगर शुरू में ही हम जागरूत होकर कि उसे रोक लें तो बहुत कुछ बचाया जा सकता है इसी भाव से मेरा मन करता है आज खास करके मेरे युवाओं से मैं जुरूर कुछ बाते करूँ हम सभी जानते हैं कि तंबाकू का नसा सहत के लिए बहुत नुक्षान दायक होता है और उसकी लट छोड़ना भी बहुत मुश्किल हो जाता है तंबाकू का सेवन करने वाले लोगों को कैंसर, डायबिटीज, ब्लड प्रेस्टर जैसे बीमारियों का खत्रा बहुत अथिक बढ़ जाता है ऐसा हर कोई कहता है तंबाकू से नसा उसमें मौजूद निकोटीन के कारण होता है किस्वरावस्था में इसके सेवन से दिमाग का विकास भी प्रभावित होता है लेकिन आज मैं आपसे एक नए विशेपर बात करना चाहता हूँ आपको पता होगा कि हाली में भारत में E-Cigarette पर प्रतिवन लगाया गया है सामान्य Cigarette से अलग E-Cigarette एक प्रकार का इलेक्ट्रोनिक उपकरण होता है E-Cigarette में निकोटीन युक्त तरल पदार्थ को गर्म करने से एक प्रकार का केमिकल धुआ बनता है इसके माध्यम से निकोटीन का सेवन किया जाता है सामान्य Cigarette के खत्रों को जहां हम सब भलीभाती समझते हैं वहीं E-Cigarette के बारे में एक गलत धार्णा पैदा की गई है ये ब्रांती फ्यलाई गई है कि E-Cigarette से कोई खत्रा नहीं है बाकी Cigarette की तरह इससे दुरगंद न फैले इसके लिए इसमें सुगंदित रसायन तक मिलाये जाते थे हमने आसपास देखा है कि अगर घर में पिता चेन स्मोकर होते हैं तो भी वो घर के बाकी लोगों को स्मोकिंग करने से रोकते हैं टोकते हैं और चाहते हैं उनके बच्चों को Cigarette की बीडी की आदत न लगें उनकी यही कोशिश होती है कि परिवार का कोई भी सदस्य धुम्रपान न करें स्मोकिंग न करें वो जानते हैं कि स्मोकिंग से तमाकु से शरीर को भारी नुक्षान होता है SIGREAT के खत्रे को लेकर किसी प्रकार का भ्रह्म नहीं हैindruck से नुक्षान होता है यह बेचने वाला भी जानता है कि पीने वाला भी जानता है और देखने वाला भी जानता है लेकिन e-cigarette का मामला भावती अलग है e-cigarette को लेकर लोगों में इतनी awareness नहीं है बे इसके खत्रे को लेकर भी पूरी तरह अंजान है और इसी कारण कभी-कभी कौतू हल में e-cigarette चुपके से घर में प्रवेश कर जाती है और कभी तो कभी जादू दिखा रहा हूँ ऐसा करके भी बच्चे एक दुसरे को दिखाते रहते हैं परिवार में माबाप के सामने भी देखे मैं आज नया जादू दिखाता हूँ देखे मेरे मूद में से मैं दुआ निकालता हूँ देखिए बिना आग लगाए बिना दियासली जलाए देखिए मैं धुआ निकालता हूँ जैसे कोई जादू का शो दिखा रहा है और परिवार के लोग ताली भी बजा देते हैं पता ही नहीं है एक बार जैसे ही घर के किशोर और युवा इसके चंगूल में फस गए तो पर धीरे धीरे विश्ट नशे के आदी हो जाते हैं इस बूरी लट के शिकार हो जाते हैं हमारा युवा धन बरबादी के रास्ते पर चल परता है अंजाने में चल परता है वास्तों में इस सिग्रेट में कई हानिकारक केमिकल मिलाये जाते हैं जिसका स्वास्थ पर बुरा अ गंद से ही चल जाता है उसके जेब में सिगरेड का पकेट हो तब भी गंद से पता चल जाता है परंतु इस सिगरेड के साथ ऐसी बात नहीं है ऐसे में कई किशोर और युवा जाने अंजाने और कभी फैशन स्टेट्मेंट के रूप में बड़े गर्व के साथ अपने हो जाते हैं युवा पिढ़ी देश का भवीश है इस सिगरेड पर प्रतिमन लगाया गया है ताकि नशे का यह नया तरीका हमारे युवा देश को तबहा न कर दे हर परिवार के सपनों को रौन न डाले बच्चों की जिन्र की बरबात न हो जाए यह बिमारी यादत समाज में जड़े न जमा दे मैं आप सभी से यहां अग्र करता हूं कि तंबाकु के वेशन को छोड़ दे और इस अग्रेड के सबन में कोई गलत फैमी न पाले आईए हम सब मिलकर एक स्वस्त भारत का निर्मान करें हाँ आपको फीट इंडिया तो याद है ना फीट इंडिया का मतलब यहां थोड़ा है कि हाथ पैर सुवेट साम दो दो घंटे हम जिम में चले जाए तो हो जाएगा इन सब से भी बचना होता है फीट इंडिया के लि कि हमारा भारत वर्ष ऐसे असाधारन लोगों की जनब भूमी और कर्भ भूमी रहा है जिनोंने अपने लिए नहीं बलकि दूसरों की भलाई के लिए सारा जीवन खपा दिया है यह हमारी भारत माता यह हमारा देश बहुरतना वसुंद्रा है अनेक मानव रतना इस धर्ती से निकले हैं भारत वर्ष ऐसे असाधारन लोगों की जन्म भूमी रहा है कर्म भूमी रहा है और यह वो लोग हैं जिन्हों ने अपने लिए नहीं औरों के लिए अपने आपको खपा दिया है ऐसी ही एक महान विभूती को 13 अक्तूबर को वेटिकन सिटी में सम्मानित किया जा रहा है यह हर भारतिय के लिए गर्व की बात है कि कि अपने लिए यह है यह है यह है यह है यह है यह है वेलओ लिए इंप कि अपने अ मेरे प्यारे देश्वासियों भारत ही नहीं आज पुरी दुनिया के लिए ये गर्व का विशह है कि आज जब हम गांधी 150 मना रहे हैं तो इसके साथ ही 130 करोड देश्वासियों ने सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त होने का संकल्प लिया है परियावरन समरक्षन की दिशा में भारत ने पूरे विश्व में जिस प्रकार की लीड ली है उसे देखकर आज सभी देशों की नजरें भारत की और ठीकी हैं मुझे पुरा विश्वास है आप सब दो अक्तूबर को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति के लिए होने वाले अभ्यान का हिस्सा बनने वाले ही हूंगे जगा जगा लोग अपने अपने तरीके से इस अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं लेकिन हमारे ही देश के एक नौजवान ने एक बड़ा ही अनोखा अभ्यान चलाया है उनके इस काम पर मेरा ध्यान गया, तो मैंने उनसे फोन पर बात करके उनके इस नए प्रयोग को जानने समझने की कोशिश की हो सकता हैं, उनकी ये बातें देश के और लोगों को भी काम आए, श्रिमान रिपु दमन बेलवी जी एक अनोखा प्रयास कर रहे हैं, वे प्लॉगिंग करते हैं, जब पहली बार मैंने प्लॉगिंग सब्द सुना तो मेरे लिए भी नया था, विदेश्व में तो शायद ये सब्द कुछ मात्रा में उप्योग हुआ है, लेकिन भारत में रि प्लॉगिंग को लेकर के इतना बड़ा समर्पित भाव से काम कर रहे हैं, तो मेरे मिन में जिग्यासा थी, तो मैंने सोचा मैं खुदी फोन करके आपसे पूछू, ये कल्पुना कहां से आई आई आपके मन में ये शब्द वारी तरीका कैसे मन में आया, ये वाओं को आज कुछ पूल चाहिए, कुछ इंट्रेस्टिंग चाहिए, उनको मोटिवेट करने के लिए, तो मैं तो मोटिवेट हो गया, अगर मेरे को 130 करोड भार्तियों को इस मुहीम में जोड़ना है, तो मुझे कुछ पूल करना था, कुछ इंट्रेस्टिंग करना था, तो मैं खुछ पूरा वो ट्रैश्ट बारे में वह करते हैं और अपने रुप के साथ किया जली में और पूरे भारत में इसको लेकर गया अर्जगा से काफी अप्रीशियेशन मिला आप क्या करते हैं तोड़ा समझाइए ताकि मुझे भी ध्यान में आये और मन की बात के मार्द्यम से देश्वास्यों को भी पता चले सब्सक्राइब ग्रुप को उनके वर्काउट के बाद उनकी कूल डाउन आक्टिविटी में हमने बोला आप अपना प्लास्टिक उठाना स्बाइब तो आप रंइंग कर रहे हो आप लिनिंग अप कर रहे हो सद्टनली बहुत सारी एक्सराइज आड और है तो आप जिस र तो आपको बताई यह इस बात के लिए तभी आपने पांच सितंबर से कोची से शुरू किया है जी सिर इस मिशन का नाम है आरलान रंटुमेंग इंडिया लिटर्फी जैसे आपने को एक हिस्तुरिक वर्डिक देना है और एंशुर कुड़ा मुक्त होगा तो प्लास्टिक मुक्त भी होगा और वो एक इंडिविजब रिस्पोंसिबिलिटी आएगी और तुम आयम रानिंग क्लीन अप थाउजन किलोमेटर्स कवरिंग सुप्टी सिदी तो सबने बताया कि सब्सक्राइब होगी और इसके साथ साथ हम एक एक बहुत ही कूल तर सोचल मीडिया है हमने हैश्टाग प्लास्टिक वास जहां पर हम लोगों को बोल रहे हैं कि आप हमें बताइए कि कौन सी एक सिंगल चीज है सिंगल यूज एनितिंग जो आप कंप्लीटली अपनी पिछले दो साल में भी हमने 300 के आज पास फ्लॉग इंडिया तो हमने जब कोची से साथ किया तो रणिंग ग्रूप्स में जोइन किया वहां के लोकल जो क्लीन अप होते हैं उनको मैंने अपने साथ जोड़ा कोची के बार मदुराई को इंबतोर सेलम अभी हमने अभी हमने अपने पैरेंट्स को बताना अपने नेवर्स को बताना वह सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है हमारे लिए इसको नेक्स लेवल कर जाना रिपूजी परिश्रम नहीं है एक साधना है सच्पिज में साधना कर रहे हैं मेरी तरफ से बहुत बदाई देता हूं लेकिन मान ली है तो ऐसे तीन बाते स्पेसिफिक क्या संदेश देंगे आप मैं चाहूंगा टूर लिटर फ्री इंडिया टूर पूड़ा मुक्षारच सेप नमबर वन पूड़ा कूड़े दान में डालें सिरफ नमबर टू कोई भी आपको कूड़ा दिखता है जमीन पे उसको उठाए और कूड़े दान में डालें सेप नमबर त्री अगर कूड़ा दान नहीं दिखता है अपनी जेब में रखें अपनी गाड़ी में रखें घर ले कर जाएं और सुभा मिनिस्पालिटी की गाड़ी आएगी उनको दे दें अगर हम यह तीन स्टेप फॉलो करेंगे इंडिया हमें कुड़ा भफ़ारत मिलेगा देखे रिपु जी बहुत सरल सब्दों में और सामान मानवी कर सके इस बटने को ले करके चल रहे हैं साथ-साथ गांदी जी की जो सरल सब्दों में बात बताने का तरीका था वह भी आपने साथ उपकर लिया है इसले आप बधाई के पात्र है रिपोदवन जी आपसे बात करके मिज़े बहुत अच्छा लगा और आपने एक बहुती इनोवेटिव तरीके से और खास करके नवजवानों को पसंद आये उस तरीके से इस पूरे कारकम को ढाला है मैं आपको बहुत बधाई देता हूँ और साथियों इस बार पुझ्य बापु की जन्ति के अवसर पर खेल मंत्रा ले भी फिट इंडिया प्लॉगिंग गरन का आयोजन करने जा रहा है दो अक्तूबर को दो किलोमेटर प्लोगिंग पूरे देश भर में यह कारकम होने वाले हैं यह कारकम कैसे करना चाहिए कारकम में क्या होता है यह रीपू दिमन जी के अनुभव से हमने सुना है दो अक्तूबर से सुरू होने वाले इस अभियान में हम सब को यह करना है कि हम दो किलोमेटर तक जोगिंग भी करें और रास्ते में पड़े प्लास्तिक के कचलों को भी जमा करें इसे हम न केवल अपनी सहत का ख्याल रखेंगे बलकि धरती मा की सहत की भी रक्षा कर सकेग मुझे विश्वास है कि 130 करोड देश्वासी इस दिशा में एक कदम उठाएंगे तो सिंगल यूज प्लास्तिक की मुक्त होने की दिशा में अपना भारत 130 करोड कदम आगे बढ़ जाएगा रिपो दमन जी फिर एक बार आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपको आपकी टीम को और ये नई कलपकता के लिए मेरी तर्ब से बहुत बहुत बढ़ाई तैंक्यो मेरे प्यारे देशवासियों दो अक्तुबर की तैयारियां तो पुरे देश में और दुनिया में चल रही हैं लेकिन हम गांधी 150 को कर्तब्य पत्थ पर ले जाना चाहते हैं अपने जीवन को देश हित में बदलने के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं एक बात एडवांस में जरा याद कराने का मन करता है वैसे मैं अगली मन की बात में उसको विस्तार से जरूर कहूंगा लेकिन आज मैं जरा एडवांस में इसले कह रहा हूँ ताकि आपको तैयारी करने का आउसर मिले आपको याद है कि 31 अक्तूबर सरदार वल्लभाई पटेल की जन्मजैनती है एक भारत स्रेष्ट भारत यह हम सब का सपना है और उसी निमित्द हर वर्ष 31 अक्तूबर को हम पुरे देश में रन फर यूनिटी देश की एकता के लिए दोड़ अबाल वुरुद सब लोग स् उस दिन देश की एकता के लिए हमें दोड़ ना है तो आप अभी से तयारी शुरू कीजिए विस्तार से तो बात आगे जुरूर करूँगा लेकिन अभी समय है कुछ लोग प्रेक्टिस भी शुरू कर सकते हैं कुछ योजना भी कर सकते हैं मेरे प्यारे देश्वासियों आपको याद होगा 15 अगस को मैंने लाल किले से कहा था कि 2022 तक आप भारत के 15 स्थानों पर जाएं कम से कम 15 स्थान और वो भी हो सेगे तो एक रात दो रात रुकने वाला कायरकम बनाएं आप हिंदुस्तान को देखे समझे अनुभव करें हमारे पास कितनी विवीदत आये हैं और जब ये दिवाली के त्योहार में छुटियों के दिन आते हैं लोग जुरूर जाते हैं और इसलिए मैं फिर से आगर करूंगा कि आप भारत की किसी भी ऐसी 15 जगों पर गुमने जुरूर जाएं मेरे प्यारे देश्वासियों अभी परसों ही 27 सितंबर को वर्ल्ट टुरिजम डे मराया लेया और दुनिया की कुछ जिम्मेवार एजन्सियां टुरिजम का रेंकिंग भी करती हैं और आपको जान करके खुशी होगी कि इंडिया ने ट्रावेल एंड हुआ है विशेशकर टुरिजम का महत्मय समझने के कारण हुआ है स्वच्चता के अभ्यान का भी उसमें बहुत बड़ा योगदान है और यह सुधार कितना है मैं बताओं आपको आपको जरूर आनद होगा आज हमारा रेंक 34 है पांच साल पहले हमारा रेंक 65 नंबर पे थ से हम बहुत बड़ा जंप लगा चुके हैं अगर हमने और कोशिश की तो आज हादी के 75 साल आते हाते हम तुरिजम में दुनिया के प्रमु स्थानों में अपनी जगा बना लेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों आप सबको फिर एक बार विविद्धता से भरे हुए भारत के विविद्धित्यवारों की भी बहुत बहुत शुपकामना है हाँ ये भी जुरूर देखना कि दिवाली के दिनों में फटाके वगरों से कहीं आग जनी कहीं किसी व्यक्ति का न ब्रुक्षान नहों हो जाएं इसके लिए जो भी ली अतराज बरतना चाहिए आप लोग जुरूर अतराज बरती हैं खुशी भी होनी चाहिए आनन्द भी होना चाहिए उत्साह भी होना चाहिए और हमारे त्योहार सामुगता की महग भी लाते हैं सामुगता के सवस्कार भी लाते हैं सामुगत जीवन ही एक नया सामर्थ देता है उस नए सामर्थ की साधना का मुकाम होता है त्योहार आईए बिल जुल करके उमंग से उत्सा से नए सपने नए संकल के साथ हम त्योहारों को भी मनाएं फिर एक बार बहुत बहुत शुब काम नाएं धन्यवाद